जशीरादे आपकी आयू शायद आपने में रिखिए अच्छी बात है कोई बात नहीं आपको एकांतिक वृत्ती होती जा रही है बजन के लिए ये अच्छी बात है लेकिन क्योंकि परिवार भी है माता पिता भी है शायद विवायत हों तो पतनी है कि नहीं मैं नहीं जानता तो थोड़ा थोड़ा उनके परिवी जो दाइतो है उसमें दो भाव रखी है एक तो ये भाव रखी है कि ये मेरे माता नहीं है ये मेरे पिता नहीं है ये मेरी बाई नहीं है ये मेरा बेहन नहीं है जैसे मैं कृष्ण का दास हूँ ऐसे ये भी कृष्ण के दास हैं अभी आके कोई मेरी पतनी बन गई है, कोई मेरा भाई बन गया है, कोई मेरा पिता बन गया है, कभी किसी जनम में मैं इनका पिता बन गया था, मैं इनकी भाई बन गया था, मैं पतनी बन गया था, बेसिकली ये कृष्णदास हैं, मैं भी कृष्णदास हुँ, तो मैं कृष् दूसरा जितना कम से कम हो उतनी उनकी सेवा में लगी है उनकी सेवा में बिनकोर किशन समझ के मत लग जाएगे और देरे देरे वहां से आपका आसकती कम होती जाएगी भजन में आसकती बढ़ जाएगी और ये अनासकती भजन में आसकती बढ़ने से होगी मेरे पुराने प्रश्ण उत्तरों को देखी है उसमें कहा गया है बताया गया है जब जब आप भी कृष्ण भजन में आसकती बढ़ेगी वैसे वैसे संसार के समंदों में आसकती कम हो जाएगी संसार के जो माता पिता भाई भेन हैं ये शरीर के हैं आप या मैं शरीर नहीं है हम जीवात्मा है हमारे पिताजी भी जीवात्मा है और जीवात्मा कुष्ण का अंश है आपका भी मेरा भी आपके पिताजी का भी शरीर का संबंद है कि मैं किसी का पिता है ये शरीर किसी का भाई है ये शरीर किसी का पती है ये भाव को जड़ करत चलेंगे तो शरीर का संबंद जड़ संबंद होता है और आत्मा का संबंद छेतन संबंद होता है इसलिए जो भगवान से भी कहा जाता है कोई कहता है भगवान को मैं तो अपना भाई मानता हूं कोई पती मानता है ये भाई पती माता पिता ये जड़िये संबंद है ये अनि इसको दढ़ता से आप यदि अंदर कर लेंगे तो घ्रस्ट का भी पालन करते रहिये अन्मने मन से अना सकतो हो के और मन लगा के बजन में लगे रहिये एकांत वृत्ति है तो यह तो बहुत अच्छी वृत्ति है यह वध्ति बड़े मुश्किल से प्राप्त होती है इसको का यता संबव मामंत्र का जब कीजिए शुद्ध रखिये भोजन को शुद्ध करिए प्याज लैसुन तो आप खाते ही नहीं होगे मासवद्रा का तो कोई प्रश्णी नहीं है तो जूठा मत खाईए किटा का क्यों ना हो माता का क्यों ना हो चटपटा भोजन बंद कर दीजिए भोजन में भी वेराइटी कम कर दीजिए दाल और चावल खा लिए बहुत है रोटी और एक सब्जी कर ली गर में तीन सब्जी बनी है दूसरे लोगों को तीन खाने दीजिए आप को एक सब्जी ले लीजिए एक सब्जी के साथ एक रोटी, दो रोटी, डाई रोटी, डेड़ रोटी खा लिजिए कम से कम स्वाद को हटा दीजिए अपने जीवन से वेराइटी को हटा दीजिए बोजन की मातरा को हटा दीजिए ओटल का बाहर का खाना हटा दीजिए तो आपका चित शुद्ध हो जाएगा और यह जो फिलोस्पी मैंने आपको बताने की निवेदन किया है यह समझ आने लगेगी समझ आने लगी बजन में मन लगेगा खुब आनंद हो जाएगा जैशी रादे जैनिताई जैशी रादे जैनिताई लगेगा